हाय सबका स्वागत है The Nutri Gurl channel पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और ये है हमारी एक और जबरदस्त लिस्ट टॉप फाइव फोन्स जिनको आप ले सकते हैं 30 से चालीस हजार रुपए के बजट में इस महीने। इस लिस्ट के अलावा इस महीने की जो हमारी बाकी की लिस्टें हैं उन सब का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और मैं आपको बताती हूँ कि टॉप फाइव फोन कौन से हैं जिनके लिए आप जा सकते हैं और साथ ही मैं आपको बताऊंगी सब कुछ इन फोन के बारे में, मतलब पॉजिटिव पॉइंट्स भी, नेगेटिव पॉइंट्स भी और किस प्राइस में मतलब आपको मिलते हैं, ऑफर में मिलते हैं तो आपके लिए वो फोन रहेंगे बेस्ट। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले आता है हमारे पास पांचवी पोजीशन पे एक बहुत ही यूनिक दिखने वाला डिवाइस जो कि, कि एक्चुअल में अपनी लुक की वजह से ही हाइप में आया था और डिवाइस है हमारा Nothing Phone 1, जिसमें देखा जाए ये जो इसका लाइट इफेक्ट है यही सबसे ज्यादा हाइप में गया था, जिसकी वजह से ये डिवाइस हमारा सबसे डिफरेंट लगता है, सबसे यूनिक लगता है। लेकिन इसमें ये भी दिक्कत है कि एक्चुअल में क्या है, इसके जो लाइट इफेक्ट है ना ये काफी ज्यादा डिस्ट्रैक्टिंग सा और इरिटेटिंग सा लगता है। जितने भी लोगों ने इसको यूज किया ना एक्चुअल में उन्होंने तीन चार दिनों बाद ही इसको बंद कर दिया था, मैंने खुद बंद कर दिया था। तो ये अच्छी तो आई थी चीज, हाइप में भी गई थी, लेकिन फेल हो गई। इसके अलावा इस डिवाइस में जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है हालांकि वो हमारी बहुत ही तगड़ी है। यहाँ पे ग्लास बॉडी में आपको डिवाइस मिलता है जिसमें एप्पल की कॉपी आप इसको कह सकते हैं, बॉक्सी डिजाइन के अंदर प्रीमियम लगता है डिवाइस, हाथ में होल्ड करने में बहुत ही स्टाइलिश लगता है। लेकिन डिवाइस की अगर मैं बाकी चीजों की बात करूं तो उनमें तो ज्यादा कोई खास चीज मुझे देखने को नहीं मिली। मतलब मैंने इस डिवाइस की सारी टेस्टिंग करके इसका डिटेल रिव्यू भी किया था, बाकी भी डिवाइसेस का आपको रिव्यू मेरे चैनल पे मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं दे दूंगी, तो उनको भी आप डिटेल में देख सकते हैं। अब यहाँ पे डिवाइस के अंदर देखा जाए तो परफॉर्मेंस हमें जो मिलती है आपको इतनी अच्छी नहीं मिलती बजट के हिसाब से। मतलब यहाँ पे हमारे पास Qualcomm Snapdragon 778G plus का प्रोसेसर आता है जिसके अंदर आपको कोई हीटिंग देखने को नहीं मिलती, कोई थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिलती, लेकिन ये अंडर पावर्ड प्रोसेसर है, मतलब उतनी तगड़ी परफॉर्मेंस भी नहीं मिल रही है। इसके अलावा वैसे डिवाइस का डिस्प्ले की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास ओलेड पैनल में आता है डिस्प्ले, जिसमें आपको 6.55 इंच का मिलता है display size, full HD plus resolution और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। डिस्प्ले आपको यहाँ पे स्मूथ लगेगा, कार रेसिंग वाली गेम करनी हो या फिर अगर आपको इसके अंदर कंटेंट देखना हो तो उसमें भी ठीक लगेगा। यहाँ पे है हमारे पास साढ़े चार हजार एमएच की बैटरी और बैटरी बैकअप आपको बहुत ही तगड़े वाला यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही डिवाइस के साथ आपको 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, उसके साथ वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है, उसके साथ आपको रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन बॉक्स के साथ आपको चार्जर नहीं मिलता, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। इसके अलावा डिवाइस की अगर मैं कैमरास की बात करूं तो सेटअप वाइज तो कैमरास हमें बहुत ही तगड़े मिल जाते हैं, मतलब 50-50 मेगापिक्सल के दो कैमरास हैं जिसके अंदर I am x seven six six है और उसके साथ 50 का अल्ट्रा वाइड मिलता है और 16 का सेल्फी कैमरा है। लेकिन कैमरा क्या है, सेटअप वाइज तो तगड़े हैं, लेकिन एक्चुअल में जो रिजल्ट है वो इनकंसिस्टेंट है। मतलब, मतलब एक ही जगह पे अगर आप पिक लेते हो तो कभी आपको डार्क कर देगा, कभी आपको लाइट कर देगा, कभी ब्लोन कर देगा, तो इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस मिलती है इसके कैमरा में। वैसे कैमरा सेटअप वाइज अच्छा था, लेकिन यहाँ पे कैमरा उतना बढ़िया यूज करने में जो रिजल्ट आया उसमें इतना बढ़िया नहीं लगा। तो एक्चुअल में देखा जाए ना तो ये डिवाइस जो है बड़ी हाइप के साथ तो आया था कि लाइट वाला डिवाइस है, अलग लग रहा है डिवाइस हमारा देखने में, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो camera wise, performance wise device आपको ये इतना बढ़िया नहीं लगेगा, इसीलिए ये हमारी नंबर फिफ्थ पोजीशन पर आया है।
और इसके प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये आपको थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज के प्राइस में मिल जाता है। और ये है हमारा नंबर फिफ्थ पोजीशन पे। अब आगे बढ़ते हैं, नंबर फोर्थ पोजीशन पर आता है हमारे पास सैमसंग का एक सिक्योर्ड डिवाइस। बहुत सारे लोग होते हैं जिनको सैमसंग का ही फोन लेना होता है और इस बजट में हमारे पास ऑप्शंस भी आ जाती हैं, लेकिन आपके लिए जो बेस्ट रहेगा वो है हमारा सैमसंग का S twenty F E five G। मतलब ये जो हमारा डिवाइस है, पहले ही क्लियर कर रही हूँ, इसी वीडियो में क्लियर कर रही हूँ, जो सैमसंग का S twenty one F E five G है उससे बेटर है। वैसे डिटेल में मैंने उनको दोनों को, इन दोनों को कंपेयर किया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो दे दूंगी, आप उसको देख लेना। अब यहाँ पे इस डिवाइस की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले नॉक्स सिक्योरिटी आपको मिलती है, जो कि, कि हमारी मिलिट्री ग्रेड की डाटा सिक्योरिटी है। उसके बाद आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे आईपी रेटिंग मिल जाती है, जो कि, कि मेरे हिसाब से ना इस बजट में हर डिवाइस में मिलनी चाहिए, लेकिन मिलती कहीं नहीं है। उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे फ्लैगशिप प्रोसेसर मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 865 का। उसके साथ हमारे पास यहाँ पे 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट में आता है डिस्प्ले। आपको गेमिंग करनी हो, नॉर्मली यूज करना हो, डिवाइस में परफॉर्मेंस भी अच्छी है, स्मूथ भी है डिस्प्ले। एमोलेड डिस्प्ले है हमारा, जिसके कि आपको ब्राइट लगेगा, बढ़िया लगेगा, कंटेंट देखने में भी आपको यहाँ पे मजा आएगा। साथ ही आपको डिस्प्ले का जो साइज है 6.5 इंच का है, फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन है, तो डिवाइस के डिस्प्ले को आप जनरली भी आराम से यूज कर पाएंगे। बैटरी की बात करूं तो यहाँ पे हमारा एक दिन का ही बैटरी बैकअप निकल के आता है, साढ़े चार हजार एमएच की हमें मिलती है बैटरी। बैटरी देखा जाए तो हमारी डिवाइस की हमारी थोड़ी छोटी है, मतलब यहाँ पे क्या है, अगर आपकी लाइट यूजेज है तो ये डिवाइस हमारा एक दिन निकाल देता है। इसके अलावा वैसे कमी ये आती है कि आपको यहाँ पे चार्जिंग तो स्लो मिलती है, तो टाइम लगता है डिवाइस को चार्ज करने में। वैसे 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का आपको मिलता है यहाँ पे सपोर्ट। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं कैमरास की बात करूँ तो सेटअप वाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बढ़िया लगेंगे। बत्तीस का हमारा है सेल्फी कैमरा, बारह बारह आठ के ट्रिपल कैमरा सेटअप है और उसमें आपको अल्ट्रा वाइड, वाइड और टेलीफोटो का यहाँ पे कॉम्बिनेशन मिलता है, जिसमें आपके काफी सही पिक्स आ जाएंगे। मतलब इमेज प्रोसेसिंग हमारी बढ़िया निकल के आती है, आप देख सकते हैं कलर्स भी पंची आ रहे हैं, आपको एज डिटेक्शन अच्छा मिल जाता है, अल्ट्रा वाइड के अंदर भी आपको जो डिटेलिंग है वो अच्छी मिलती है, साथ ही आपको कलर शिफ्ट देखने को नहीं मिलता। तो कैमरा वाइज भी डिवाइस को आप अच्छे से एंजॉय कर लोगे। डिफरेंट डिफरेंट सैंपल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा वैसे डिवाइस के अंदर कमी यहाँ पे ये भी आती है कि आपको यहाँ पे प्लास्टिक बॉडी मिलती है। अब क्या है ना, ये सारे डिवाइसेस जो पड़े हैं, इसके अलावा भी जो डिवाइसेस आते हैं तीस से चालीस हजार रुपए बजट में, सबको अगर आप रखो तो ये क्या है ना, यही डिवाइस जो है हमारा देखने में अच्छा नहीं लगता, ना ही हाथ में होल्ड करने में अच्छा नहीं लगता, मतलब इस पे काम करना चाहिए सैमसंग को। बिल्ड क्वालिटी जो है वो अच्छी नहीं है, आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है यहाँ पे, और लुक वाइज भी देखने में डिवाइस अच्छा नहीं है। मतलब चलो प्लास्टिक था लेकिन देखने में थोड़ा सा स्टाइलिश कर देते, ऐसा भी नहीं है। तो ये डिवाइस है हमारा वैसे बत्तीस हजार रुपए के प्राइस में, और ऑफर्स जब भी आती है, सेल जब भी आती है, तो उसके ऊपर आपको एक दो हजार रुपए का ऑफ मिल जाता है, तो ये आपको तीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाएगा। अब ध्यान रखना, अगर आपने इस फोन को खरीदना है तो जैसे ही ये सेल आए ना, फटाफट से खरीद लो, क्योंकि क्या है ये आउट ऑफ स्टॉक हो सकता है। तो ऐसा ना हो कि आप रुके रहो, वेट करो, फिर सोचो कि आराम से लेते हैं, तब तक तो ये चला जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसका खरीदने का लिंक जो है, Offer Link जो है वो दे दूंगी, ताकि आप फटाफट से खरीद सको। खुद जो ढूंढने जाते हैं ना उनको कई बार नहीं मिल पाता। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नंबर थर्ड पोजीशन पे। नंबर थर्ड और नंबर सेकंड पोजीशन को लेके कुछ लोगों के क्वेश्चंस आएंगे, तो वीडियो को ध्यान से सुनना, मैं एक्सप्लेन कर दूंगी कि क्या हुआ और कैसे हुआ। सबसे पहले नंबर थर्ड पोजीशन पर हमारे पास आता है आईकू की तरफ से एक बेस्ट कैमरे वाला फोन, जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस भी तगड़ी मिलती है और एक्चुअल में एक स्टेबल डिवाइस है। ये हमारा डिवाइस है हमारा iQOO 9। इस डिवाइस के अंदर सबसे पहले हम कैमरास की ही बात करते हैं। पहले क्लियर कर रही हूँ, बैक कैमरा जो है वो हमारा बेस्ट कैमरा है इस बजट का। सेल्फी कैमरा ओके ओके है। 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है IMX 598 sensor के साथ, जिसके अंदर आपको गिम्बल स्टेबलाइजेशन मिलती है, 13 का अल्ट्रा वाइड, 13 का पोर्ट्रेट मोड मिलता है और 16 का है सेल्फी कैमरा। सैंपल्स आप देख सकते हैं, आपको एक्चुअल में देखा जाए इमेज प्रोसेसिंग काफी अच्छी मिलती है, ऑप्टिमाइजेशन अच्छा मिलता है, पिक्स के अंदर आपको detailing, colours, dynamic range, exposure बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे मेंटेन मिलेगा। सेल्फी कैमरा आप ओके ओके कह सकते हैं, ऐसे बहुत अलग सा मुझे नहीं लगा, पर ठीक है, बजट के हिसाब से आपके काफी ठीक ठीक सेल्फीज यहाँ पे आ जाती हैं। इसके साथ ये डिवाइस ही हमारा बन जाता है सबसे पावरफुल डिवाइस इस बजट का, क्योंकि आपको यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 888 प्लस का प्रोसेसर मिलता है, परफॉर्मेंस फ्लैगशिप वाली मिलती है, आप कोई भी काम करोगे सारे वर्किंग आराम से होगी, गेमिंग करनी हो हाईएस्ट सेटिंग्स पे आराम से कर सकते हो। साथ ही आपको डिवाइस का जो डिस्प्ले मिलता है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है डिस्प्ले, जो कि आपको बहुत ही स्मूथ लगेगा यूज करने में। साथ ही 10 बिट डिस्प्ले है हमारा एमोलेड पैनल में, जिसमें आपको कलर्स बढ़िया मिलते हैं, पंची लगेगा डिवाइस का डिस्प्ले आपको यूज करने में, मूवीज वीडियोस को आप अच्छे से एंजॉय करोगे। साथ ही 4350 mAh की हमें मिलती है बैटरी। यहाँ पे बैटरी देखा जाए तो हमारी डिवाइस की हमारी थोड़ी छोटी है, मतलब यहाँ पे क्या है, अगर आपकी लाइट यूजेज है तो ये डिवाइस हमारा एक दिन निकाल देता है। अगर आप थोड़ा भी हैवी की साइड पे, मतलब थोड़ा सा ज्यादा यूज करते हो लाइट से ऊपर थोड़ा सा भी, तो आपको शाम को डिवाइस को दोबारा चार्ज करना पड़ेगा ही। और वैसे चार्जिंग काफी फास्ट है, 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको डिवाइस के साथ मिलता है, बॉक्स के अंदर चार्जर भी मिलता है। और इसके साथ डिवाइस का जो बिल्ड है, लुक है, वो हमारी काफी प्यारी सी है। लेजेंड वेरिएंट है मेरे पास, जिसमें एक्चुअल में डिवाइस हमारा अलग सा लगता है, मतलब दूर से पता चल जाता है BMW legend device आपने पकड़ा हुआ है, आईकू का प्रीमियम डिवाइस पकड़ा हुआ है। ग्लास बॉडी के अंदर आता है, जिसमें आपको बैक साइड में मैट फिनिश जैसी लुक मिलती है और बढ़िया प्रीमियम और स्टाइलिश भी लगता है डिवाइस हमारा। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ये है हमारा चालीस हजार रुपए के प्राइस का डिवाइस। और अब आगे बढ़ते हैं, नंबर सेकंड पोजीशन पर आता है हमारे पास आईकू की ही तरफ से एक और जबरदस्त डिवाइस, जो कि, की है हमारा iQOO 9 SE। अब यहाँ पे आएगा क्वेश्चन कि आपने iQOO 9 को लिया है नंबर थर्ड पोजीशन पे और iQOO 9 SE को लिया है इससे ऊपर नंबर सेकंड पोजीशन पे, ऐसा क्यों किया? बिल्कुल आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ ही रहा होगा। तो मैं आपको क्लियर कर दूं, एक्चुअल में क्या है, मैं सारे फोन्स को तो टेस्ट करती हूं आपके लिए यहाँ पे जब लिस्ट लेकर आती हूँ, लेकिन मैं उनके साथ ये भी कंसीडर करती हूँ कि आपको वो डिवाइस उस बजट में किस प्राइस में मिल रही है।
मतलब ये दोनों डिवाइसेस के अंदर ये जो हमारा डिवाइस है iQOO 9, ये हमारा ज्यादा पावरफुल है, इसके अंदर आपको बैक कैमरा भी ज्यादा बेटर मिल रहा है। लेकिन दोनों के प्राइस को अगर आप देखोगे, ये हमारा चालीस हजार रुपए का है और ये जो है हमारा 9 SE, ये आपको मिल जाता है थर्टी वन थाउजेंड रुपीज के प्राइस में, मतलब ऑफर्स लगाने के बाद। तो उस हिसाब से देखा जाए दोनों में नौ हजार रुपए का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। तो इसीलिए इस, इतना जो डिफरेंस आ रहा है नौ हजार रुपए का, इसी वजह से ये जो है हमारा iQOO 9 SE, ये बन जाता है हमारा ज्यादा वैल्यू फॉर मनी। दोनों के अंदर डिफरेंस थोड़ा है लेकिन प्राइस डिफरेंस काफी ज्यादा है, इसीलिए ये है हमारा वैल्यू फॉर मनी और नंबर सेकंड पोजीशन पे। अब इसकी अगर हम बात कर ही लेते हैं, इस डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट प्रोसेसर, जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस फ्लैगशिप वाली यहाँ पे मिलती है, हीटिंग आपको डिवाइस के अंदर देखने को नहीं मिलती। साथ ही सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंच का हमारा एमोलेड पैनल में आता है डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन में। साथ ही साढ़े चार हजार एम एच की आपको बैटरी मिलती है four five double zero M H की। तो डिवाइस के अंदर परफॉर्मेंस अच्छी है, डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पे ब्राइटनेस अच्छी मिलती है, कंटेंट को आप अच्छे से एंजॉय करोगे, स्मूथ लगेगा डिस्प्ले आपको यूज करने में। आपको यहाँ पे बैटरी बैकअप भी एक दिन का ऑलमोस्ट मिल जाता है। साथ ही डिवाइस के अंदर 66 वॉट की आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है, तो डिवाइस आपका यहाँ पे एक दिन आराम से निकाल देता है। इसके साथ डिवाइस के अगर मैं कैमरास की बात करूं तो यहाँ पे बैक में आपको मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, उसके साथ आपको OIS का सपोर्ट मिलता है उसके अंदर। साथ ही तेरह का अल्ट्रा वाइड और दो का हमारा यूजलेस कैमरा, साथ ही सोलह का है सेल्फी कैमरा। कैमरा आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे काफी ठीक वाले देखने को मिल जाते हैं, सेल्फी कैमरा ओके ओके है, लेकिन बैक कैमरा जो है हमारा वो काफी सही लगेगा। डिफरेंट डिफरेंट मैंने यहाँ पे सैंपल्स क्लिक किए थे डिवाइस के अंदर। इसके साथ डिवाइस के अंदर हमें मिलती है ग्लास बॉडी, जिसमें आप देख सकते हैं डिवाइस हमारा काफी स्टाइलिश लगता है देखने में। बैक साइड में वैसे ब्लू कलर में है, लेकिन यहाँ पे रेनबो इफेक्ट हमें मिल जाता है, जिसमें हाथ में होल्ड करने में डिवाइस स्टाइलिश भी लगता है, प्रीमियम भी लगता है, मतलब अलग सी लुक आती है इसकी हमारी काफी प्यारी सी। और इस डिवाइस का प्राइस तो मैंने आपको बता ही दिया, थर्टी वन थाउजेंड रुपीज के प्राइस में ये आपको मिल जाता है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसका भी खरीदने का लिंक दे दूंगी। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नंबर फर्स्ट पोजीशन पे। नंबर फर्स्ट पोजीशन पर आता है हमारे पास इस बजट का ऑलराउंडर, मतलब जिसके अंदर आपको सारी चीजों का कॉम्बिनेशन जो है वो काफी अच्छे वाला मिल रहा है। और डिवाइस है हमारा Realme GT 2। सबसे पहले तो इस डिवाइस की जो लुक है ना वो बहुत ही डिफरेंट है। यहाँ पे मेरे पास है बायोपॉलीमर बैक के साथ, जिसमें आपको मतलब पेपर लाइक टेक्सचर यहाँ पे बैक में मिल जाता है और डिवाइस ना अलग लगता है, मतलब सारे डिवाइसेस पड़े हो तो ये बहुत ही अलग लगता है। व्हाइट कलर के अंदर ज्यादा स्टाइलिश लगता है, वैसे ग्रीन कलर भी आता है इसके अंदर, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपने इसको खरीदना हो तो व्हाइट कलर के लिए जाना आता है। बैक केस भी आपको अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है, हाथ में होल्ड करने में आपको प्रीमियम भी लगेगा। अगर आप ये बायोपॉलीमर बैक की जगह दूसरे के लिए जाएंगे तो आपको ग्लास बॉडी मिल जाती है। इसके अलावा वैसे डिवाइस की अगर मैं बात करूं यहाँ पे परफॉर्मेंस के बारे में, तो डिवाइस के अंदर आपको ट्रिपल एट प्रोसेसर मिल जाता है, जिसमें आपको फ्लैगशिप परफॉर्मेंस मिलती है, कोई हीटिंग देखने को नहीं मिलती है। साथ ही डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे 6.62 इंच का मिलता है एमोलेड पैनल में डिस्प्ले, जिसमें full HD plus resolution, 120 hertz का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। कंटेंट देखने में भी आपको बढ़िया लगेगा, गेमिंग करनी हो बढ़िया लगेगा, कार से गेम्स खेलनी हो तब भी बढ़िया लगेगा। अब क्या होता है ना, जो हमारे फ्लैगशिप प्रोसेसर्स के साथ डिवाइसेस आते हैं उनके अंदर एक कमी जो हमेशा छूट जाती है वो होती है उनकी बैटरी। लेकिन इस डिवाइस के अंदर वो कमी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमें पांच हजार एमएएच की बड़ी बैटरी मिल जाती है और बैटरी यहाँ पे आपको बैकअप जो है वो काफी अच्छे वाला मिल जाता है। ये चीज बाकियों को भी करनी चाहिए कि अगर आप फ्लैगशिप प्रोसेसर दे रहे हो तो बैटरी भी दे दो, ताकि बंदा यूज तो करे आराम से। साथ ही 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग आपको मिल जाती है। कैमरास की मैं बात करूं तो बैक में आपको मिलता है 50 वाला जो मेन कैमरा है I am x seven six six के साथ ओ आई का सपोर्ट मिलता है, वो हमारे काफी अच्छे पिक्स ले लेता है। मतलब नाइट पिक्स देखो, डे पिक्स देखो, बढ़िया है। बाकी जो सेटअप है हमारा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 का यूजलेस कैमरा और साथ ही 16 का सेल्फी कैमरा। उसके अंदर भी हमारी जो ऑप्टिमाइजेशन है वो अच्छी निकल के आती है। इमेज प्रोसेसिंग आपको पंची पिक्स मिल जाती हैं काफी ज्यादा, जिसमें डायनामिक रेंज अच्छी है, एक्सपोजर को मेंटेन कर लेता है। मतलब यहाँ पे देखा जाए 50 मेन की तो पिक्स हमारी बहुत ही अच्छी आती हैं और बाकी जो सेटअप है वो भी आपको काफी ठीक लगेगा। सो गाइस ये था हमारा ऑलराउंडर, हमारा जो आता है डिवाइस नंबर फर्स्ट पोजीशन पे Realme GT 2। और इस डिवाइस का भी डिटेल रिव्यू मैंने कर दिया था, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। इस डिवाइस की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो यहाँ पे वैसे तो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का प्राइस है, इसके ऊपर अभी आप चेक करोगे तो ये आपको thirty two, thirty three thousand rupees के प्राइस में दिख रहा होगा। लेकिन जब इस डिवाइस के ऊपर ऑफर आती है ना तो ये आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज के प्राइस में मिल जाता है और कई बार उससे कम के प्राइस में भी मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से नीचे डिस्क्रिप्शन में Offer Link दे दूंगी, उसको चेक कर लेना। बेटर रहेगा कि जैसे ही ऑफर आए तभी आप इस फोन को खरीदो ताकि आपका भी बढ़िया फायदा हो सके। सो गाइस ये थी हमारी लिस्ट। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।